Hello friends, welcome to AYUSHMAN CLASSES। तो हम लोग UTTARAKHAND POLYTECHNIC LECTURER course start किए हुए थे और ये उसका लेक्चर नंबर फाइव है। तो शुरुआती फोर लेक्चर्स में हम लोगों ने इसके सिलेबस को देखा, इसके जो बेस्ट बुक्स है वो सब हम लोगों ने देखा, कैसे तैयारी की जाए ये सारी चीज़ें मैंने बताई। और जो इसका सेकंड चैप्टर है MATRICES AND DETERMINANTS, उसको मैं स्टार्ट कर चुका हूँ, जिसमें फोर लेक्चर्स ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिए हैं। उन लेक्चर्स को अगर आपने नहीं देखा तो उसका मैंने PLAYLIST बना दिया है यूट्यूब पे। आपको AYUSHMAN CLASSES YouTube channel पे जाना है, उसकी PLAYLIST में आपको UTTARAKHAND POLYTECHNIC LECTURER MATHS की वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी। ठीक है, साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप मेरे TELEGRAM GROUP या WhatsApp ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो उसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि the matrix M is equal to, एक मैट्रिक्स दी गई है, इसके बारे में पूछा गया कि कैसी मैट्रिक्स है, नीलपोटेंट है, आइडेम्पोटेंट है, इनवोलेटरी है या पीरियोडिक है। तो इसमें हम लोगों ने टाइप्स ऑफ MATRICES बहुत ही डिटेल से देख चुके हैं। हम लोग सभी MATRICES की जो है डेफिनेशन, उसकी प्रॉपर्टीज़ वगैरह को हम लोग डिटेल में पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो अगर मुझे देखिए, अगर मैं बता दूं जैसे नीलपोटेंट कैसे चेक किया जाता है, ठीक है, तो नीलपोटेंट के लिए ये चूंकि थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है तो m is equal to zero तो है नहीं, तो या तो m square is equal to zero आ जाए या तो m cube is equal to zero आ जाए, उसके आगे मुझे चेक करने की जरूरत नहीं है। अगर इन दोनों में से कोई एक जीरो आ गया तो हम कह देंगे नीलपोटेंट है। आइडेम्पोटेंट कब होगा, जब ये इसका स्क्वायर, ठीक है, इसका स्क्वायर इसी के बराबर आएगा, है ना, A square is equal to A होता है तो हम लोग कहते हैं मैट्रिक्स हमारी कैसी है, आइडेम्पोटेंट है। इनवोलेटरी कब होगी, जब यम स्क्वायर किसके बराबर आ जाएगा, आई के बराबर आ जाएगा। और पीरियोडिक कब होगा, जब यम का कोई पावर करने से ये यम मैट्रिक्स फिर से वापस आ जाए, ठीक है, तब ये मैट्रिक्स पीरियोडिक हो जाएगा विद पीरियड की। ठीक है, तो आइए सबसे पहले इसमें से चेक करते हैं हम लोग। तो देखिए सभी में मुझे यम स्क्वायर की ज़रूरत है, तो क्यों ना हम लोग यम स्क्वायर निकाल लें पहले। यम स्क्वायर निकालने के लिए इसको दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, minus one three five one minus three minus five और माइनस वन थ्री फाइव और यहाँ पे फिर से minus one three five one minus three minus five minus one three and five. ये मैंने मैट्रिक्स को दो बार लिख दिया। चलिए मल्टीप्लाई करते हैं इसको। पहले रो को पहले कॉलम में करेंगे कितना आ जाएगा, one, one plus three four, four minus five कितना आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। पहले रो को दूसरे कॉलम में करेंगे तो माइनस थ्री और minus nine minus twelve plus fifteen, fifteen minus twelve कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। पहले रो को थर्ड कॉलम में करेंगे तो minus five minus fifteen minus twenty plus twenty five, तो यहाँ कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम में आप करेंगे तो वन आ जाएगा। सेकंड रो को सेकंड कॉलम में करेंगे माइनस थ्री आ जाएगा। सेकंड रो को थर्ड कॉलम में करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस फाइव आ जाएगा। थर्ड रो को फर्स्ट कॉलम में करेंगे minus one, third row second column three आ जाएगा, third row third column five आ जाएगा। तो इस तरीके से आपने देखा कि यम स्क्वायर किसके बराबर आ गया, एम के बराबर आ गया। और अगर यम स्क्वायर एम के बराबर आ जाता है तो मैट्रिक्स कैसी हो जाती है, आइडेम्पोटेंट हो जाती है। ठीक है, तो इसका बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा।
बढ़ते क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। एक मैट्रिक्स फिर से दिया गया और इसके बारे में पूछा जा रहा है कैसी मैट्रिक्स है। फिर से वही बात है, नीलपोटेंट है कि नहीं। नीलपोटेंट के लिए हम लोग यम स्क्वायर देखेंगे, या तो यम स्क्वायर जीरो आ जाए या तो यम क्यूब जीरो आ जाए, तो नीलपोटेंट हो जाएगा। आर्थोगोनल के लिए हमें क्या देखना पड़ेगा, आर्थोगोनल के लिए देखना पड़ेगा m into m transpose is equal to I आना चाहिए। पीरियोडिक के लिए इसका कोई पावर करने से जीरो मैट्रिक्स आ जाए, इसका इसका कोई पावर करने से सेम मैट्रिक्स वापस आ जाए। पिछले वाले में हमने पीरियोडिक के लिए क्या लिखा था, हाँ ठीक है करेक्ट लिखा था। तो यम यम की कोई पावर करने से फिर से ये मैट्रिक्स वापस आ जाए। इनवोलेटरी कब होता है, जब यम का स्क्वायर करने से क्या आ जाए, आई आ जाए। ठीक है, तो ये हमारे डेफिनेशन है। आई इसको चेक करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यम स्क्वायर निकालते हैं। तो यम स्क्वायर निकालने के लिए इस मैट्रिक्स को दो बार लिखना पड़ेगा, minus five minus eight zero three five zero one two minus one और फिर से minus five minus eight zero three five zero one two and minus one. चलिए इसको मल्टीप्लाई करते हैं। पहले रो को पहले कॉलम में करेंगे कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव और माइनस ट्वेंटी फोर मतलब वन वन आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, फिर पहले रो को दूसरे कॉलम में करेंगे तो माइनस फोर्टी और नहीं प्लस फोर्टी और माइनस फोर्टी जीरो और इंटू जीरो मतलब जीरो आ जाएगा। फिर पहले रो को थर्ड कॉलम में करेंगे जीरो आ जाएगा, second row first column zero, second row second column one, second row third column zero, third row first column zero, third row second column zero, third row third column कितना हो जाएगा, वन आ जाएगा। तो यम स्क्वायर करने से क्या आ गया, आई आ गया। तो यम स्क्वायर करने से आई आ गया, इसका मतलब ये मैट्रिक्स हमारी कैसी हो जाएगी, इनवोलेटरी मैट्रिक्स हो जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखा तो ज़रूर देखिए, क्योंकि उसमें पुराने में मैंने डिटेल में इसके डेफिनेशंस वगैरह जितनी भी टाइप्स के मैट्रिसेस होती हैं उसके डेफिनेशन उसकी प्रॉपर्टीज़ को हम लोग बहुत ही डिटेल में पढ़े हैं। उन लेक्चर्स को आप देखिए, अगर आपको इसके डेफिनेशन इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में नहीं मालूम है तो उसको आप देखिए, बहुत आपको अच्छा लगेगा, अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, अब देखिए आगे क्या है कि if m is equal to एक मैट्रिक्स दिया गया है, satisfies the matrix equation m square is equal m square minus lambda m plus two i is equal to zero, then the value of lambda is equal to what. अब इस क्वेश्चन को करने का कई सारा तरीका है। या तो या तो आप यम स्क्वायर निकालिए और उसको यम और टू आई के, के टर्म में आप उसको रिप्रेजेंट करिए, एक तरीका ये हो सकता है। या ऐसा कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल आप निकाल दीजिए। हालांकि कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल मैंने आपको बताया नहीं है, लेकिन अगर आपको थोड़ी जानकारी हो तो मैं उसके उस टर्म में बता सकता हूँ, तो चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी। ठीक है, तो कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल कैसे निकालते हैं, उसको सी एच एक्स से लिखते हैं। टू बाई टू की मैट्रिक्स का कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल निकालने का तरीका होता है x square minus Trace of A into x plus determinant of A, ऐसे निकालते हैं हम लोग। आइए निकालते हैं एक्स स्क्वायर माइनस इसका ट्रेस कितना, ट्रेस मतलब डायगोनल एलिमेंट का सम, थ्री माइनस टू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो एक्स हो गया। और डिटर्मिनेंट कितना हो जाएगा, minus six plus eight, minus six plus eight का मतलब प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। ये आ गया हमारा कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल। अब देखिए केली हैमिल्टन थ्योरम ये होता है कि एक थ्योरम होता है Cayley Hamilton theorem. Cayley Hamilton theorem ये कहता है कि कोई भी मैट्रिक्स है वो अपने कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल को सेटिस्फाई करता है। मतलब जहां पर एक्स है वहां पे आपको क्या करना है, उस मैट्रिक्स को रख देना है, जहां पे वन होगा वहां पे आइडेंटिटी मैट्रिक्स को रख देना है, इक्वल टू कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो चूंकि मैट्रिक्स एक्स जहाँ पे हम लोग यम रखेंगे तो क्या बनेगा, m square minus m plus two i is equal to zero. ये हमने कैसे किया, कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल को, जो भी मैट्रिक्स है वो अपने कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल को सेटिस्फाई करती है, ये केली हैमिल्टन थ्योरम कहता है, ठीक है। बस अब तो आपका काम हो ही चुका है। अब आपको क्वेश्चन में क्या दिया है, m square minus lambda m plus two i is equal to zero. बताना लैम्डा की वैल्यू क्या होगी, कंपेयर करवा दीजिए, लैम्डा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। कहा जा रहा let A be square matrix of order n and I is the identity matrix of order n, the determinant of adjoint of A is equal to what. तो दो एडजॉइंट का पूरा एक लेक्चर मैंने आपको डिटेल में करवाया है, तो उसमें मैंने आपको डेफिनेशन या कुछ प्रॉपर्टीज बताए थे, कुछ फार्मूले बताए थे कि determinant of adjoint of A is equal to कितना आता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन, ठीक है। तो ये स्टैंडर्ड फार्मूला है, इसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। प्रीवियस लेक्चर में मैंने इसका प्रूफ भी करवाया है, तो इसका अगर आप प्रूफ देखना चाहते हैं तो लेक्चर नंबर फोर में इसका प्रूफ दिया गया है, उसको आप जरूर देखिएगा अगर आपने नहीं देखा है तो। तो determinant of adjoint of A किसके बराबर आ जाएगा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन, इसका मतलब सी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव में कहा जा रहा है let A be square matrix of order n and I is the identity matrix of order n, then determinant of adjoint of adjoint of A is equal to what. इसको भी प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको डिटेल में बताया था कि determinant of adjoint of adjoint of A is equal to क्या फार्मूला था इसका, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। और मैंने आपको डिटेल में ये भी बताया था, इसका जनरलाइज्ड केस बताया था कि डिटर्मिनेंट में adjoint of adjoint of adjoint of, मान लीजिए इस तरीके से लिखा रहे ए एडजॉइंट ऑफ ए, और भीतर एडजॉइंट कितनी बार लिखा हो, के टाइम्स लिखा हो, इसका फार्मूला क्या बन जाता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन की पावर कितना आ जाएगा, के। इसका जनरलाइज फॉर्म है। तो यहाँ पर एडजॉइंट दो बार इस्तेमाल हुआ है, इसलिए डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन का होल स्क्वायर हमने लिखा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। कहा जा रहा let A be a square matrix of order n and I is the identity matrix of order n, then adjoint of adjoint of A is equal to what. इसके लिए भी हमने लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने इसकी प्रॉपर्टी देखा था कि adjoint of adjoint of A is equal to कितना आता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की power n minus two into A आता है। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, हमारा डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। अभी क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या कहा गया आपसे, let A be a square matrix of order n and I is the identity matrix of order n, then adjoint of C A, जहाँ पर C क्या है, कोई स्केलर है। तो देखिए लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि adjoint of K A is equal to क्या बाहर आता है, के की power n minus one into adjoint of A. ये फार्मूला मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में करवाया था। तो यहाँ पे के के जगह पे क्या लिखा हुआ है, सी लिखा हुआ है। तो adjoint of C A is equal to कितना हो जाएगा, सी की power n minus one into adjoint of A. तो कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये सब डायरेक्ट फार्मूले बेस्ड क्वेश्चन है, है ना। क्वेश्चन नंबर एट, देखिए क्या कहा गया क्वेश्चन नंबर एट में, let A be a square matrix of order n and I be the identity matrix of order n, then determinant of C A where C is any scalar is equal to what. तो देखिए डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी ये होती है कि determinant of K A is equal to क्या होता है, के की power n is into determinant of A होता है, जहाँ पे एन क्या होता है, उस मैट्रिक्स का ऑर्डर होता है, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स ए। ठीक है, तो यहाँ पे मुझे दिया गया डिटर्मिनेंट ऑफ सी ए, के के जगह पर सी दिया गया है, तो क्या बाहर हो जाएगा, सी की पावर एन इंटू क्या आ जाएगा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए आ जाएगा। इस तरीके से ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। कहा जा रहा है A and B are the idempotent matrices of the same order, then A plus B is idempotent matrix if and only if. तो पहले मुझे दिया गया है ए आइडेम्पोटेंट है, तो आइडेम्पोटेंट की डेफिनेशन क्या होती है, A square is equal to A. फिर बी भी आइडेम्पोटेंट है तो क्या हो जाएगा, B square is equal to B. ये चाहते हैं कि ए प्लस बी भी आइडेम्पोटेंट हो जाए, तो उसके लिए कंडीशन खोजनी क्या होगी। तो अगर ए प्लस बी आइडेम्पोटेंट कब होगा, ए प्लस बी हमारा आइडेम्पोटेंट तब होगा जब ए प्लस बी का होल स्क्वायर किसके बराबर आ जाए, ए प्लस बी के बराबर आ जाए। आ इसको सॉल्व करके देखते हैं कंडीशन क्या मिलेगी। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर निकालेंगे तो कितना आएगा, A square plus B square plus A B plus B A. ध्यान रखिएगा A square plus B square plus two A B नहीं लिखेंगे क्योंकि मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कम्यूटेटिव नहीं होता है। तो A square plus B square plus A B plus B A बराबर किसके आ गया, ए प्लस बी के बराबर आ गया। और मुझे क्या गिवन है, A square is equal to A, तो लेफ्ट में ए स्क्वायर के जहाँ ए लिखेंगे, बी स्क्वायर के जहाँ बी लिखेंगे और plus A B plus B A is equal to A plus B. तो यहाँ से A plus B A plus B से कटेगा तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा A B plus B A is equal to zero matrix. तो कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेन कहा जा रहा है if A and B are the idempotent matrices of the same order then A B is idempotent matrix if and only if what. अब देखिए ए आइडेम्पोटेंट है, इसका मतलब हो गया A square is equal to A, ये मुझे गिवन है। बी भी आइडेम्पोटेंट है, इसका मतलब B square is equal to B, ये मुझे गिवन है। और मुझे कंडीशन किसके लिए निकालनी है, ए बी क्या होना चाहिए, आइडेम्पोटेंट होना चाहिए। तो ए बी आइडेम्पोटेंट कब होगा, जब ए बी का स्क्वायर ए बी के बराबर आए। अब ए बी का स्क्वायर मतलब ए बी को दो बार आपको मल्टीप्लाई करना है, A B into A B, और इज इक्वल टू कितना आना चाहिए, ए बी आना चाहिए, ठीक है। तो ये कब होगा, अब देखिए ये तब होगा जब हमारे पास A B is equal to क्या हो जाए, बी ए हो जाए। A B is equal to क्या हो जाए, बी हो जाए। कैसे, जरा सा देखिए, यहाँ पे अगर पहले मैं एसोसिएटिव लॉ लगाऊं, ठीक है, तो मैं इसको लिख देता हूँ ए बी इंटू ए, इसको एक ब्रैकेट में ले लेते हैं, इंटू बी को बाहर कर देते हैं, राइट हैंड साइड में हमारे पास क्या है, ए बी है, ठीक है। अब देखिए जो यहाँ पर बी ए लिखा गया है, अगर if if B A is equal to A B हो जाए, if B A is equal to कितना हो जाए, ए बी हो जाए, तो क्या होगा जरा देखिए, ए और बी ए के जहाँ मैं रख देता हूँ ए बी, बाहर कितना है बी है, और राइट हैंड साइड में कितना ए बी है। अब यहाँ पे क्या मिल गया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर मिल गया, A square B square equal to कितना हो गया, ए बी। मुझे क्वेश्चन में क्या दिया है, ए स्क्वायर की वैल्यू ए है, बी स्क्वायर की वैल्यू बी है, तो कितना आ जाएगा, A B is equal to कितना आ जाएगा, ए बी आ जाएगा। तो A B is equal to A B मतलब L H S R H S बराबर तब आएगा, मतलब ए प्लस बी का whole square A plus B के बराबर तब आएगा, कब आएगा, जब ये मैट्रिक्स क्या करेगी, कम्यूट करेगी। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। कहा जा रहा है if A is an idempotent matrix, A idempotent है मतलब A square equal to A है, तो पूछ रहे हैं कि A and A plus B is equal to I, मुझे ये भी गिवन है कि A plus B is equal to I, तो आपको बताना कि बी मैट्रिक्स कैसी है, तो आपको बताना कि बी मैट्रिक्स हमारी कैसी है। तो देखिए यहाँ से जो मुझे ये दो इक्वेशन दिए गए हैं, पहला इक्वेशन ये दूसरा इक्वेशन, सेकंड इक्वेशन से बी के बारे में हम लोग क्या बता सकते हैं, B is equal to I minus A, ठीक है। अब मुझे देखिए ऑप्शन में क्या क्या दिया, नीलपोटेंट, नीलपोटेंट कब होगा, जब उसका इस, जब उसका कोई पावर करने से जीरो आ जाए। आइडेम्पोटेंट कब होगा, जब बी का स्क्वायर बी के बराबर आ जाए। इस तरीके का ऑप्शन दिया गया है। तो सबसे पहले मैं बी स्क्वायर निकालता हूँ। तो बी स्क्वायर कैसे निकलेगा, आई माइनस ए का होल स्क्वायर, ये कितना आ जाएगा, I square plus A square minus two A. Identity matrix का स्क्वायर आइडेंटिटी मैट्रिक्स आता है, A square is equal to A हो जाएगा according to equation number one, और माइनस टू ए हो जाएगा। अभी बन गया आई और ए माइनस टू ए कितना आ जाएगा, माइनस ए हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे बी कौन था, बी हमारा था आई माइनस ए, इसका मतलब आई माइनस ए का whole square I minus A के बराबर हो गया। इसका मतलब ये हो गया कि I minus A is what idempotent. जब किसी मैट्रिक्स का दो बार पावर करने से वही मैट्रिक्स वापस आ जाए तो उसको हम लोग आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बोलते हैं। आई माइनस ए आइडेम्पोटेंट है, आई माइनस ए किसको बोला था हमने, बी को बोला था, इसका मतलब B is what idempotent matrix, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, B is an idempotent matrix, मतलब बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा।
बढ़ते क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखिए क्या दिया गया है, if A is any three cross three matrix satisfying this equal to zero then A की power four is equal to what. तो आइए जरा इस इक्वेशन को एक बार लिख लेते हैं। A cube minus A square plus A minus I is equal to zero. इसमें क्या कॉमन है, ए स्क्वायर कॉमन है, यहाँ बनेगा ए माइनस आई। इन दोनों में क्या कॉमन है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स कॉमन है, ये आ जाएगा A minus I is equal to zero. तो दोनों ब्रैकेट में क्या कॉमन हो गया, ए माइनस आई, दूसरे ब्रैकेट में A square plus I is equal to कितना हो गया, जीरो। अब देखिए दो मैट्रिक्स का प्रोडक्ट यहाँ पे जीरो दिया गया है और ये कंफर्म है कि ये मैट्रिक्स जीरो के बराबर नहीं है। किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर करके उसमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स आप ऐड करेंगे तो जीरो मैट्रिक्स तो होगा नहीं, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या ऑप्शन बचा, हमारे पास ऑप्शन बचा कि A minus I is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से ए इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, आई आ जाएगा। अब मुझे निकालना ए की पावर फोर, तो ए की पावर फोर का मतलब हो जाएगा आई की पावर फोर, और आइडेंटिटी मैट्रिक्स का कोई भी पावर करे आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही आता है, इसका मतलब डी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया है for any two matrices M one and M two which of the following is true. पहला ऑप्शन हमारा है कि determinant of M one M two is not equal to determinant of M one into determinant of M two. तो ये तो सरासर गलत बात है, क्योंकि determinant of M one into M two किसके बराबर आता है, determinant of M one into determinant of M two के बराबर आता है। इसका मतलब ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। दूसरा ऑप्शन में दिया गया है M one plus M two का होल स्क्वायर। देखिए M one plus M two का होल स्क्वायर क्या आता है, एम वन का स्क्वायर प्लस एम टू का square plus M one M two और plus M two M one, है ना। मैंने ये बताया था कि मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कम्यूटेटिव नहीं होता है, इसलिए एम वन एम टू और M two M two M one को जोड़ के two M one M two नहीं लिख सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने दिया है M one square plus M two square plus two M one M two, तो ये गलत है, है ना, क्योंकि matrix multiplication in general commutative नहीं होता है। तीसरे ऑप्शन में इन्होंने लिखा है दो मैट्रिक्स है जिसका प्रोडक्ट जीरो है, तो ये कह रहे हैं कि या तो इसमें से एम वन जीरो होगा या तो एम टू जीरो होगा। तो ये बिल्कुल भी गलत है, क्योंकि दो नॉन जीरो मैट्रिसेस का भी प्रोडक्ट क्या हो सकता है, जीरो मैट्रिक्स हो सकता है। दो नॉन जीरो मैट्रिसेस का भी प्रोडक्ट क्या हो सकता है, जीरो मैट्रिक्स हो सकता है। मतलब M one M two, M one into M two is equal to zero हो, तो ये भी संभव है कि M one is also not equal to zero, M two is also not equal to zero. मैं इसका जो है आप एग्जाम्पल मुझे बताइएगा कि क्या इसका आप एग्जाम्पल ढूंढ सकते हैं कि क्या आप ऐसे दो मैट्रिसेस बना सकते हैं कि दोनों मैट्रिसेस नॉन जीरो हो लेकिन उनका प्रोडक्ट क्या हो जाए, जीरो हो जाए। क्या आप ऐसी मैट्रिक्स बना सकते हैं? कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताइएगा, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबल है कि एम वन और एम टू दो नॉन जीरो मैट्रिसेस हों लेकिन उनका प्रोडक्ट क्या हो जाए, जीरो मैट्रिक्स हो जाएगा। तो इन्होंने कहा है कि अगर दोनों का प्रोडक्ट जीरो है तो उसमें से कम से कम एक जीरो होगा, ऐसा जरूरी नहीं है। सी ऑप्शन रॉन्ग है। चौथे ऑप्शन में इन्होंने दिया है कि M one into M two का ट्रांसपोज किसके बराबर आता है, एम टू का ट्रांसपोज इंटू एम वन का ट्रांसपोज। तो ये सही बात है कि जो ट्रांसपोज है वो रिवर्सल लॉ को फॉलो करता है, मतलब इसको रिवर्स ऑर्डर में लिखना पड़ेगा। जैसे एम वन पहले लिखा है, एम टू बाद में लिखा है, तो राइट हैंड साइड में एम टू पहले लिखा जाएगा, एम वन बाद में लिखा जाएगा। तो डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कहा जा रहा है if A and B are the two matrices of the same order then which one of the following is true. पहला ये कि determinant of A minus B किसके बराबर आता है, determinant of A minus determinant of B के बराबर आता है। ये गलत है क्योंकि डिटर्मिनेंट बस एक ही रूल होता है, क्या, कि determinant of A B is equal to determinant of A into determinant of B, बस यही एक रूल होता है, ठीक है। दूसरे में करें determinant of A plus B determinant of A determinant के बराबर आएगा, रॉन्ग है। तीसरे में determinant of A B is equal to determinant of A into, ये सही है। चौथे में determinant of A by B, determinant of A by B, दो मैट्रिक्स का डिवीजन तो होता ही नहीं है, तो इसका मतलब ये तो गलत है। हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। कहा जा रहा है if A and B are the two matrices of the same order then which one of the following is true. कह रहे हैं determinant of A B is not equal to determinant of B A, ये तो गलत बात है क्योंकि अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, determinant of A into determinant of B, और डिटर्मिनेंट ऑफ बी ए भी निकालेंगे तो वो कितना आ जाएगा, determinant of B into determinant of A आ जाएगा। और ये दोनों नंबर बराबर है, नंबर है ना, तो नंबर कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हमारा गलत स्टेटमेंट है। दूसरे में कहा डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी और डिटर्मिनेंट ऑफ बी ए बराबर होते हैं, हाँ ये बिल्कुल सही है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी और डिटर्मिनेंट ऑफ बी ए क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तीसरे में कहा determinant of A B is not equal to determinant of A into, गलत है, और ऑल आर ट्रू ये गलत है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। कहा जा रहा है if A is orthogonal matrix then which one of the following is true. करें A transpose and A inverse both are orthogonal. चलिए ए आर्थोगोनल मैट्रिक्स उसके डेफिनेशन लिखते हैं। अगर ए आर्थोगोनल है, if A is orthogonal, if A is orthogonal तो this implies that A into A transpose is equal to I, A into A transpose is equal to I, या इसी को ऐसे भी लिखा जाता है कि A transpose equal to A inverse, A transpose is equal to क्या आ जाता है, ए इनवर्स आ जाता है। मतलब किसी मैट्रिक्स में उसको ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करने से आई आ जाए तो मैट्रिक्स क्या हो जाती है, आर्थोगोनल हो जाती है। तो कहना है ए आर्थोगोनल है, मतलब ये इक्वेशन नंबर वन मुझे दिया है। मुझे ऑप्शन में चेक करना क्या ए ट्रांसपोज आर्थोगोनल होगा, चलिए चेक करते हैं। तो ए ट्रांसपोज लिख दिया, बगल में बगल में इसका फिर से क्या लिखेंगे, ट्रांसपोज लिखेंगे, क्योंकि यही तो डेफिनेशन थी। जिस मैट्रिक्स को चेक करना पहले उस मैट्रिक्स को लिखिए, बाद में उसके ट्रांसपोज को लिखिए, मल्टीप्लाई करिए, आंसर आई आना चाहिए। आई चेक करते हैं आई आता है कि नहीं। ये हो गया ए ट्रांसपोज, और ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज किसके बराबर आता है, ए के बराबर आता है। और ए ट्रांसपोज इंटू ए, यहाँ पे मुझे क्वेश्चन में दिया कि ए आर्थोगोनल मैट्रिक्स है, इसका मतलब ए ट्रांसपोज इंटू ए किसके बराबर आएगा, आई के बराबर आएगा। तो यहाँ से देखिए इस मैट्रिक्स ए, ए ट्रांसपोज और उसका ट्रांसपोज लिया तो आई के बराबर आ गया। इसका मतलब ये हो गया कि A transpose is what, orthogonal.
A transpose is what, orthogonal. अब और क्या चेक करना है, ए इनवर्स आर्थोगोनल है कि नहीं, तो क्या करेंगे, ए इनवर्स लिख लिया, अब ए इनवर्स का क्या लिखेंगे, ट्रांसपोज, और आंसर कितना आना चाहिए, आई आना चाहिए। आई देखते हैं आता है कि नहीं आता है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग इसको लिख सकते हैं this is equal to A inverse into, इसको लिख सकते हैं ए ट्रांसपोज का इनवर्स, ठीक है। तो इसको हम लोग देखिए एक प्रॉपर्टी होती है हमारे पास कि ए बी का इनवर्स is equal to क्या आता है, बी का इनवर्स ए का इनवर्स के बराबर आता है। तो B inverse into A inverse को हम लोग ए बी का इनवर्स लिख सकते हैं। तो इसको क्या लिख सकते हैं, ए ट्रांसपोज इंटू ए का इनवर्स लिख सकते हैं, ठीक है। अब A transpose into A question में क्या दिया गया है, आई दिया गया है, क्योंकि ये आर्थोगोनल मैट्रिक्स है, तो यहाँ पे लिख दिया आई, आई का इनवर्स, तो आई का इनवर्स कितना आता है, आई आता है। तो देखिए फिर से ए इनवर्स में उसका ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करने से आई आ गया, इसका मतलब ए, इसका मतलब ए इनवर्स भी कैसा है, आर्थोगोनल मैट्रिक्स है। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। फिर बी सी डी ऑप्शन को चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि सिंगल करेक्ट वाला क्वेश्चन है। बढ़ते क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। कहा जा रहा है कि A is symmetric matrix, A symmetric है, इसका मतलब A transpose is equal to A. तो पूछ रहे हैं कि बाकी के बारे में आप क्या बता सकते हैं। पहला ऑप्शन है कि एडजॉइंट ऑफ ए सिमेट्रिक होगा। तो एडजॉइंट ऑफ ए सिमेट्रिक कब होगा, जब हम लोग ये दिखा दें कि एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज लिया जाए तो किसके बराबर आ जाए, एडजॉइंट ऑफ ए के बराबर आ जाए। तो एडजॉइंट ऑफ ए हमारा क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा, ठीक है। एडजॉइंट ऑफ ए हमारा क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा। Adjoint of, if A is symmetric then adjoint of A is what, symmetric, ठीक है। अब देखिए हम लोगों ने एक चीज़, एक प्रॉपर्टी पढ़ी है कि adjoint of A transpose is equal to ये होता है एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे मुझे देखिए क्या दिया गया है, आ, ये मुझे प्रूफ, प्रूफ करना, मतलब ये चेक करना है कि अगर मैं ये दिखा दूँ कि एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज एडजॉइंट ऑफ ए के बराबर आ जाए तो हमारा काम हो जाएगा कि एडजॉइंट ऑफ ए हमारा कैसा हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं एल एच एस से स्टार्ट करता हूँ। एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज ये किसके बराबर आ जाएगा, एडजॉइंट ऑफ ए के ट्रांसपोज के बराबर आ जाएगा, and this is equal to adjoint of, और चूंकि क्वेश्चन में दिया है कि A transpose is equal to A, तो यहाँ पे ए ट्रांसपोज हमने ए लिख दिया, तो किसके बराबर आ गया, एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज एडजॉइंट ऑफ ए के बराबर आ गया। इसका मतलब ये मैट्रिक्स हमारी कैसी हो जाएगी, सिमेट्रिक हो जाएगी। तो ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। कहा जा रहा for any two skew symmetric matrices A and B, A and B skew symmetric है, इसका मतलब A transpose is equal to minus A और B transpose is equal to minus B, ठीक है। Of the same order then consider the following statements. पहला स्टेटमेंट है कि A B is skew symmetric if and only if A B plus B A is equal to zero. चलिए चेक करते हैं। ए बी को मुझे क्या दिखाना है, A B is skew symmetric. Skew symmetric कैसे दिखाते हैं मैट्रिक्स को, स्क्यू सिमेट्रिक हम लोग कैसे दिखाते हैं, जब उस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज लिया जाए और उसका निगेटिव के बराबर आ जाए, तो ए बी का ट्रांसपोज इज इक्वल टू कितना आना चाहिए, माइनस ए बी आना चाहिए, तब हम लोग कह पाएंगे कि ये मैट्रिक्स हमारी कैसी होगी, स्क्यू सिमेट्रिक होगी। ठीक है, तो ए बी का ट्रांसपोज किसके बराबर आएगा, बी का ट्रांसपोज इंटू ए का transpose is equal to minus A B. B का ट्रांसपोज क्वेश्चन में दिया माइनस बी, ए का ट्रांसपोज माइनस ए मैं रख देता हूँ यहाँ पे, तो minus B into minus A is equal to minus A B. तो यहाँ से मिल जाएगा बी ए बराबर माइनस ए बी, इसको लेफ्ट में ले आएंगे तो कितना हो जाएगा A B plus B A is equal to zero. तो ये तो सही दिया गया है, इसका मतलब पहला स्टेटमेंट करेक्ट है कि ए बी स्क्यू सिमेट्रिक तब होगा if and only if A B plus B A is equal to zero. इसी, इसी तरीके से रिवर्स कन्वर्स करके आप दिखा सकते हैं कि अगर ए बी प्लस बी ए बराबर जीरो हो तो ए बी हमारा कैसा हो जाएगा, स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा। पहला ऑप्शन करेक्ट है। दूसरे में कहा जा रहा है कि ए प्लस बी भी स्क्यू सिमेट्रिक होगा, तो इसका मतलब ए प्लस बी का हमें ट्रांसपोज निकालना पड़ेगा। आइए निकालते हैं। ए प्लस बी का ट्रांसपोज इज इक्वल टू ए का ट्रांसपोज प्लस बी का ट्रांसपोज। ए का ट्रांसपोज क्वेश्चन में दिया माइनस ए, बी का ट्रांसपोज माइनस बी, इसमें से माइनस कॉमन, कॉमन कर लें तो ए प्लस बी आ गया। तो ए प्लस बी का ट्रांसपोज बराबर minus times A plus B, इसका मतलब ए प्लस बी हमारा कैसा है, स्क्यू सिमेट्रिक है, तो सेकंड ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन में कहा जा रहा है ए की पावर एन भी स्क्यू सिमेट्रिक होगा, कैसे दिखाएंगे, इफ एन इज इवन, तो ए की पावर एन का क्या निकाल दें हम लोग, ट्रांसपोज निकाल दें, तो किसके बराबर आ जाएगा, ए का transpose whole to the power n. A का ट्रांसपोज किसके बराबर, माइनस ए, माइनस ए की पावर एन, और अगर एन इवन है तो माइनस ए की पावर एन किसके बराबर आ जाएगा, ए की पावर एन के बराबर आ जाएगा। तो इसका मतलब ये मैट्रिक्स हमारी कैसी हो जाएगी, अच्छा अगर आ, ए की पावर एन स्क्यू सिमेट्रिक दिखाना है ना, skew symmetric if n is what even, ठीक है। तो अगर हमारा एन इवन है तो जैसे माइनस ए की पावर कितना रख दें, टू रख दें, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, ये आ जाएगा ए स्क्वायर के बराबर आ जाएगा, ठीक है ना। तो चूंकि इन्होंने कहा कि एन इवन है तो इसका मतलब माइनस एक, एक मिनट, ए का transpose is if, if A and B are skew symmetric matrices and A की पावर एन, ए की पावर एन हमको दिया गया कि कैसा है, ए की पावर एन हमारा, ए की power n is what skew symmetric, ठीक है। तो ए की पावर एन स्क्यू सिमेट्रिक है तो ए की power n is equal to हमें क्या दिखाना है, ए की पावर एन अगर स्क्यू सिमेट्रिक है तो ए की पावर एन का ट्रांसपोज लिया जाए और किसके बराबर आ जाए, माइनस ए की पावर एन के बराबर आ जाए, तो हम लोग कहेंगे हमारा क्या है, स्क्यू सिमेट्रिक है। तो ए की पावर एन का ट्रांसपोज लिया गया तो ए का transpose whole to the power n हो गया, ए का ट्रांसपोज माइनस ए के बराबर है whole to the power n. तो अगर मुझे इसको बनाना है, अगर माइनस को बाहर लेना है, ठीक है, तो इसका मतलब एन को क्या होना चाहिए, ऑड होना चाहिए, और इन्होंने कहा कि नहीं एन इवन है तो, तो नहीं हो पाएगा। इसका मतलब थर्ड ऑप्शन हमारा जो थर्ड स्टेटमेंट है वो तो गलत है। फिर ए माइनस ए ट्रांसपोज तो स्क्यू सिमेट्रिक होता ही है, प्रीवियस लेक्चर में मैं बता चुका हूँ।
ए माइनस ए ट्रांसपोज का जब ट्रांसपोज लेंगे तो किसके बराबर आ जाएगा, ए का ट्रांसपोज माइनस ए के ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, तो एक माइनस कॉमन कर लेंगे तो आ जाएगा ए माइनस ए का ट्रांसपोज। तो जिस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज लिया माइनस टाइम्स उस मैट्रिक्स के बराबर आ गया, ऐसी मैट्रिक्स को हम लोग स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स बोलते हैं। इसका मतलब एस वन, एस टू और एस फोर हमारा ट्रू है, तो इसका मतलब बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 19 में देखिए आपको क्या दिया गया है। क्वेश्चन नाइन, नंबर 19 हमारा बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, क्या कहा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक बार आप वीडियो को पॉज करके खुद से लगाइएगा इसको। कहा जा रहा है A and B are orthogonal matrices. तो आर्थोगोनल है, इसका मतलब ये हो गया, आर्थोगोनल की डेफिनेशन क्या है, A A transpose is equal to I, B B orthogonal है मतलब B B transpose is equal to I. ठीक है, और कहा जा रहा है determinant of A plus determinant of B is equal to zero. इसका मतलब determinant of A determinant minus times determinant of B के बराबर है। ठीक है, और आर्थोगोनल मैट्रिसेस के बारे में हम लोग क्या जानते हैं कि अगर ए आर्थोगोनल है, इसका, इसका मतलब है determinant of A is equal to plus minus one और determinant of B is equal to plus minus one. Orthogonal matrix का डिटर्मिनेंट कितना होता है, प्लस माइनस वन होता है। अब पूछा जा रहा है ए प्लस बी के बारे में आप क्या बता सकते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा यहाँ पे मैनिपुलेशन करता हूँ। यहाँ पे मैं एक एक्सप्रेशन सॉल्व करने जा रहा हूँ, ए ट्रांसपोज और A plus B multiplied by B transpose, इसका हम डिटर्मिनेंट निकालने जा रहे हैं। ठीक है, तो आपको मालूम है कि determinant of A B is equal to determinant of A to determinant of B के बराबर आता है। तो यह आ जाएगा determinant of A transpose, determinant of A plus B और डिटर्मिनेंट ऑफ बी ट्रांसपोज। अब डिटर्मिनेंट ऑफ ए ट्रांसपोज तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए के बराबर आता है, ये डिटर्मिनेंट ऑफ बी हो गया और ये हो गया determinant of A plus B हो गया। अब देखिए यहाँ पे कहा गया कि ए और बी का जो डिटर्मिनेंट है दोनों में माइनस का डिफरेंस है, तो अगर मैं ए को वन लेता हूँ तो बी को कितना लेना पड़ेगा, माइनस वन, या ए को अगर माइनस वन लेता हूँ तो बी को कितना लेना पड़ेगा, प्लस वन लेना पड़ेगा, क्योंकि प्लस माइनस वन ही लेना है, दोनों आर्थोगोनल मैट्रिसेस हैं, आर्थोगोनल मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट प्लस माइनस वन होता है। तो अगर ए वन हुआ तो बी माइनस वन हुआ, बी माइनस वन हुआ तो ए कितना होगा, प्लस वन होगा, मतलब दोनों का प्रोडक्ट आएगा माइनस वन। तो यहाँ कितना आ गया, minus times determinant of A plus B आ गया। इसको मैं इक्वेशन नंबर वन बोल देता हूँ। दोबारा इसी को मैं दूसरे तरीके से सॉल्व करने जा रहा हूँ, A transpose into A plus B into B transpose. इसको मैं थोड़ा अलग तरीके से सॉल्व करने जा रहा हूँ। चलिए इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, ए ट्रांसपोज और बी ट्रांसपोज को भीतर मल्टीप्लाई करके लिखते हैं। क्या आ जाएगा, A transpose into A into B transpose और plus determinant of plus A transpose into B into B transpose. आगे बढ़ाते हैं इसको। अब देखिए ए ट्रांसपोज इंटू ए किसके बराबर है, आई के बराबर है, क्योंकि ए आर्थोगोनल मैट्रिक्स है, तो ए ट्रांसपोज इंटू ए किसके बराबर आएगा, आई के बराबर आएगा। आई इंटू बी ट्रांसपोज मतलब बी ट्रांसपोज हो गया, प्लस यहाँ पे बी बी ट्रांसपोज किसके बराबर आ जाएगा, आई के बराबर आ जाएगा, मतलब ये हो गया ए ट्रांसपोज। अब ये किसके बराबर हो गया, determinant of A plus B के ट्रांसपोज के बराबर हो गया। अब आपको ये भी मालूम है कि ए का ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट या ए का डिटर्मिनेंट दोनों बराबर आता है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं determinant of A plus B के बराबर आ गया। ठीक है, इसको मैं इक्वेशन नंबर टू बोल देता हूँ। तो फर्स्ट एंड सेकंड का देखिए एल एच एस सेम है, इसका मतलब आर एच एस भी सेम होगा। तो आर एच एस पहले का क्या हो गया, ए प्लस बी, और दूसरे में कितना minus times A plus B का डिटर्मिनेंट।
दोनों को लेफ्ट में ले लें, कितना आ जाएगा, two times determinant of A plus B is equal to zero हो जाएगा। तो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, determinant of A plus B is equal to zero. किसी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट अगर जीरो आ जाए तो मैट्रिक्स कैसी हो जाती है, सिंगुलर हो जाती है। इसका मतलब A plus B is what, singular matrix. तो कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, एक दो बार इसको आप लगाइएगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। कहा जा रहा है if A is N cross N real orthogonal matrix, orthogonal matrix है, इसका मतलब ए इंटू ए ट्रांसपोज चाहे ए ट्रांसपोज इंटू ए किसके बराबर आएगा, आई के बराबर आएगा। और डिटर्मिनेंट ऑफ ए कहना है determinant of A is equal to minus one. वैसे तो आर्थोगोनल मैट्रिक्स है तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आता, प्लस माइनस वन आता, बट यहाँ पे इन्होंने कह दिया कि नहीं, डिटर्मिनेंट ऑफ ए किसके बराबर है, माइनस वन के बराबर है। तो पूछ रहे हैं ए प्लस आई के बारे में आप क्या बता सकते हैं। अब देखिए अगर आप यहाँ पे मेथड से जाएंगे, ए प्लस आई को आर्थोगोनल निकालने जाएंगे तो उसका transpose into A transpose into A is equal to I दिखाना पड़ेगा। अगर आप मेथड से जाएंगे तो हमें लगता है कि आपको थोड़ी सी परेशानी होगी। तो ऐसे क्वेश्चन में बेहतर ये होता है, ये करें ए कोई भी आर्थोगोनल मैट्रिक्स है एन क्रॉस एन की, मैं टू क्रॉस टू की एक ऐसी आर्थोगोनल मैट्रिक्स बना लेता हूँ जिसका डिटर्मिनेंट माइनस वन हो। देखिए मैं बनाता हूँ, A is equal to one zero zero minus one. आइए इसको चेक करके मैं पहली बार इसका डिटर्मिनेंट कितना है, डिटर्मिनेंट माइनस वन है, ये बात सही हो गई। आर्थोगोनल है कि नहीं है, तो ए इंटू ए ट्रांसपोज करके दिखाता हूँ। तो ए इंटू ए ट्रांसपोज करेंगे तो one zero zero minus one, अब इसका ट्रांसपोज ले लीजिए one zero zero minus one, ये किसके बराबर आ जाएगा, ये आ जाएगा ए इंटू ए ट्रांसपोज, ये वन जीरो जीरो वन के बराबर आ जाएगा, मतलब आई के बराबर आ गया। तो ये जो मैंने एग्जाम्पल लिया है ये टू क्रॉस टू की आर्थोगोनल मैट्रिक्स है जिसका डिटर्मिनेंट कितना माइनस वन है, ठीक है। अब मुझे किसके ऊपर कमेंट करना है, ए प्लस आई के ऊपर कमेंट करना है, ठीक है। तो आइए ए प्लस आई निकाल लेते हैं। तो ए प्लस आई जब निकालने जाएंगे तो ए हमारे पास कितना है, वन जीरो और जीरो माइनस वन, और प्लस आई हमारे पास कितना है, आई हमारे पास होता है one zero zero one, add कर देते हैं कितना आ जाएगा टू जीरो जीरो जीरो, ठीक है। अब इसका डिटर्मिनेंट निकाल दें अगर हम लोग, determinant of A plus I तो कितना आ जाएगा जीरो, और डिटर्मिनेंट अगर जीरो आ जाए तो ए प्लस आई मैट्रिक्स कैसी हो जाएगी, सिंगुलर हो जाएगी। ए प्लस आई मैट्रिक्स कैसी हो जाएगी हमारी, सिंगुलर हो जाएगी। तो A plus I is what, singular. तो कभी कभी ऐसे क्वेश्चन में आपको जो एग्जाम्पल्स होते हैं ना वो आपको बड़े काम करते हैं। तो कम से कम जितने टाइप्स की मैंने matricesस बताई है उतने सारे एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिए हैं, तो हर टाइप का कम से कम एक एग्जाम्पल आप जरूर ध्यान रखिए, इससे क्वेश्चन में जो ऑप्शंस होते हैं उसको एलिमिनेट करने में आपको हेल्प मिलता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में मुझे दिया गया है कि इफ आई प्लस ए का inverse into I minus A orthogonal matrix है तो ए के बारे में आप क्या बता सकते हैं। चलिए देखते हैं। तो आर्थोगोनल कब होता है, जब उस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज उसी मैट्रिक्स के साथ लिया जाए और आई आए। तो पहले मैट्रिक्स को एक बार लिख लेते हैं, आई प्लस ए का इनवर्स और कितना है आई माइनस ए, ये तो मैट्रिक्स हो गई। अब इसके बगल में इसका ट्रांसपोज लिख देते हैं, तो आई प्लस ए का इनवर्स और आई माइनस ए और इसका ट्रांसपोज है ना, आर्थोगोनल मैट्रिक्स है तो ए इंटू ए ट्रांसपोज किसके बराबर आएगा, आई के बराबर आएगा।
ठीक है, आइए ज़रा इसको हम लोग ओपन करते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास आ जाएगा आई प्लस ए का इनवर्स, इसमें तो कोई फ़र्क नहीं आएगा। ठीक है, आई माइनस ए भी वैसे ही रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए यहाँ पे ए बी का ट्रांसपोज है किसके बराबर आ जाएगा, बी का ट्रांसपोज इंटू ए का ट्रांसपोज, मतलब आई माइनस ए का ट्रांसपोज और आई प्लस ए के इनवर्स का ट्रांसपोज। ठीक है, ये बराबर इज इक्वल टू आई। फिर से आई प्लस ए का इनवर्स इसको रहने देते हैं, आई माइनस ए इसको भी रहने देते हैं। अब यहाँ पे ए प्लस बी का ट्रांसपोज किसके बराबर आता है, ए का ट्रांसपोज प्लस बी का ट्रांसपोज, या ए माइनस बी का ट्रांसपोज किसके बराबर आता है, ए का ट्रांसपोज माइनस बी का ट्रांसपोज। तो यहाँ पे आई का ट्रांसपोज आई होगा, माइनस ए का ट्रांसपोज लिख दिया। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इनवर्स को ऊपर रहने देते हैं, भीतर ट्रांसपोज लगा देते हैं। आई का ट्रांसपोज आई और ए का ट्रांसपोज कितना हो गया, ए का ट्रांसपोज, और इसके ऊपर कितना लग गया minus one is equal to कितना हो गया आई। ठीक है, अब जो इनवर्स वाले हैं उसको मैं राइट में मल्टीप्लाई कर देता हूँ। राइट में मतलब मल्टीप्लाई करने का मतलब, जैसे मान लिखा हो A inverse B is equal to I लिखा हो, तो दोनों तरफ ए से अगर मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, तो ये ए इनवर्स ए कितना हो जाता है, आई हो जाता है, मतलब बी इज इक्वल टू कितना आ जाता है, ए आ जाता है। तो ऐसे हम लोग लिख सकते हैं। तो ये जो इनवर्स वाले एक टर्म ये एक टर्म है, इसको राइट में लिख देते हैं। तो लेफ्ट में क्या बचेगा हमारे पास, लेफ्ट में बचेगा आई माइनस ए और आई माइनस ए का ट्रांसपोज, और राइट हैंड साइड में हमारे पास क्या हो जाएगा, आई प्लस ए और कितना हो जाएगा, आई प्लस ए का ट्रांसपोज हो जाएगा। सॉल्व करते हैं तो आई इंटू आई मतलब I minus I into A transpose मतलब A transpose into minus A into I मतलब minus A plus A into A transpose, और राइट हैंड साइड में आई इंटू आई मतलब I, I plus A transpose मतलब A transpose, A into I मतलब ए और प्लस कितना आ गया, ए ए ट्रांसपोज आ गया। तो A A transpose A transpose से कट गया, आई आई से कट गया, क्या मिला हमको, हमको यहाँ से मिल जाएगा दिस इज इक्वल टू, हमें मिल जाएगा two A, right hand side में टू ए और लेफ्ट हैंड साइड में कितना मिल जाएगा minus two A transpose. Two two cut कर देते हैं तो हमको क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा A transpose is equal to minus A. इसका मतलब ए मैट्रिक्स हमारी कैसे स्क्यू सिमेट्रिक है, this implies that A is what skew symmetric. तो ये भी क्वेश्चन बहुत शानदार क्वेश्चन है। इन दोनों क्वेश्चंस को आप अच्छे से एक बार और प्रैक्टिस करिएगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ए स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा, इसका मतलब सी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर को मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ। आज के लेक्चर में हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की, ठीक है। ये लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मुझे लिख कर बताइएगा। अब वैसे तो आप कमेंट लिखते नहीं है, लेकिन मेरा फिर से भी रिक्वेस्ट रहेगा कि क्या इसमें सुधार की ज़रूरत है, क्या चीज़ आपको अच्छा लगा, और ये सारी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर ज़रूर बताइए, ताकि जो है मैं नेक्स्ट लेक्चर को जल्दी से जल्दी अपलोड कर सकूँ। आज के लिए बस इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much.